नमस्कार साथियों, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel IT foundation classes में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है, IT CBT exams की शानदार ज़बरदस्त तैयारी के लिए जो है रेगुलर IT CBT exams के रियल ओरिजिनल ओल्ड पेपर जो है विद सॉल्यूशन मैं डिस्कस कर रहा हूं। तो आप लोग किसी भी ट्रेड के हो, कोई सा भी आपका सब्जेक्ट हो, सभी ट्रेड और सभी सब्जेक्ट के आईटीआई के ओरिजिनल ओल्ड पेपर जो है इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं आप सभी तक पहुंचाता रहूंगा। तो आप लोग जो है यदि फर्स्ट टाइम हमारे इस यूट्यूब चैनल पे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन का बटन को प्रेस करें ताकि आईटीआई से रिलेटेड सभी यूजफुल अपडेट्स रेगुलर आप सभी तक पहुंचती रहें। और दोस्तों आईटीआई से रिलेटेड आपके कोई भी डाउट्स हैं, कोई भी कंफ्यूजन है, कोई भी प्रॉब्लम्स है तो वो आप लोग जो है वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा जो भी मेरे से पॉसिबल होगा आप सभी आईटीआई स्टूडेंट्स की हेल्प करने की। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। यहाँ पे देखिए एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स का जो है एक और सॉल्व्ड पेपर में लेकर आया हूं, तो आप लोग जो है वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है, आपके रेज्यूमे के मुख्य शीर्षकों को रेखांकित करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग करते हैं? रेखांकित करना है मतलब दोस्तों इंग्लिश में बोलते हैं इसको अंडरलाइन करना, ठीक है। कोई भी अपनी मेन हेडिंग्स है उनको हमें अंडरलाइन करना है। अंडरलाइन क्या करना है? अंडरलाइन, अंडर मतलब नीचे की तरफ लाइन लगाना, ठीक है। जैसे मान लो मैंने ये अंडर ही लिखा, ठीक है, इसके नीचे लाइन लगाना है तो इसी को बोलेंगे अंडरलाइन। तो अंडरलाइन की स्पेलिंग में क्या आ रहा है? यू आ रहा है। तो यहाँ पे अंडरलाइन जो है वो ड्रॉ करने के लिए हम क्या करते हैं, कंट्रोल प्लस यू का यूज करते हैं। एक बार फिर से देखिए, जैसे सपोज that मैंने लिखा आर ए एम, ठीक है, इसके नीचे अंडरलाइन करना है तो ये लाइन मैंने ड्रॉ किया, ठीक है, इसको बोलते हैं अंडरलाइन करना। इसके लिए हम डायरेक्टली शॉर्टकट कुंजी जो है कंट्रोल प्लस यू का यूज करते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सा एक सही चैनल है जिसके माध्यम से बाजार ग्राहकों तक पहुंच सकता है? बाजार जो है ग्राहकों तक मतलब कस्टमर तक पहुंच सकता है। तो दोस्तों देखो यार, सबसे पहले तो उसको मैन्युफैक्चर करना पड़ेगा, फिर वो रिटेलर मतलब दुकानदार जो होते हैं ना उनके पास जाएगा, फिर दुकानदार क्या करेगा, कस्टमर को सामान बेचेगा। तो ये सबसे बढ़िया चेन हो गया, सबसे अच्छी श्रृंखला हो गई, सबसे सही चैनल हो गया, ठीक है। सबसे सही चैनल कौन सा हुआ? ये मैन्युफैक्चरर, फिर उसके बाद में रिटेलर और उसके बाद में कस्टमर। तो राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विनिर्माण उद्यमों की स्थिति तय करने के लिए किस निवेश पर विचार किया जाता है? विनिर्माण मतलब एक तरीके से जो है आप लोगों का मैन्युफैक्चरिंग एंटरप्राइजेस, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग।
तो मैन्युफैक्चरिंग जब करते हैं तो उस स्थिति में कौन से निवेश का हम मेनली जो है मुख्य रूप से विचार करते हैं। तो देखो यार, अगर हाँ आपको मैन्युफैक्चर करना है तो कहीं ना कहीं आपको प्लांट लगाना पड़ेगा और उसमें मशीनरी लाना पड़ेगा। मैन्युफैक्चर मतलब निर्माण करना है तो निर्माण करोगे किससे? जब तक आपके पास में मशीन नहीं होगी, जब तक आपके पास में प्लांट नहीं होगा, वो बिल्डिंग नहीं होगी। प्लांट मतलब यहाँ पे बड़ी सी बिल्डिंग, ठीक है। तो बिल्डिंग और मशीनरी आप लोगों को आवश्यक होगा सबसे पहले, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मानव प्रयासों में सही और गलत के अध्ययन को एथिक्स कहते हैं। ये देखो यार सिंपल सी चीज है, इसको याद रखिएगा, इंग्लिश का थोड़ा सा वर्ड है, ठीक है। The study of right and wrong in human endeavours, ठीक है, इज कॉल्ड। तो मानव प्रयासों में सही क्या है, गलत क्या है, उसका जो एनालिसिस किया जाता है, उसकी जो स्टडी की जाती है, उसका जो अध्ययन किया जाता है, उसको हम गाइस कहते हैं एथिक्स। क्या कहेंगे? एथिक्स। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन जो है वो सत्य है? तो ये तो सिंपल सा है, आप लोग इसको देख के भी बता सकते हो। फर्स्ट है, कुछ ही शहरों में रोजगार के अवसर हैं, गलत हो गया ना, इसने पूछा था सत्य कौन सा है। सेकंड है, कुछ शहरों में कुछ नौकरियों के लिए दूसरों की तुलना में अधिक अवसर होते हैं, बिल्कुल सही बात है। कुछ ऐसे शहर होते हैं, जैसे मान लो अपने इंडिया का ही जो है दिल्ली शहर है, तो दिल्ली में कुछ अलग अपॉर्चुनिटीज होगी, गुड़गांव है वहाँ पे कुछ अलग अपॉर्चुनिटीज होगी, और उसके अलावा जैसे मान लो कि ठीक है चेन्नई है तो वहाँ अलग अवसर होंगे, ठीक है। तो अलग-अलग शहरों में जो है अलग-अलग टाइप की अपॉर्चुनिटीज होती है। कई ऐसे जो है औद्योगिक क्षेत्र होते हैं, जैसे नोएडा है, गुड़गांव है, ठीक है। अब गुड़गांव इंडस्ट्रियल एरिया है पूरा का पूरा, तो वहाँ रोजगार ही रोजगार के अवसर हैं, राइट। तो इस तरीके से जो है कुछ शहरों में कुछ नौकरियों के, दूसरों में दूसरों की तुलना में अधिक अवसर होते हैं। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक व्यक्ति जो व्यवसाय की शुरुआत से जुड़ा होता है उसे तो यार एंटरप्रेन्योर कहते हैं। व्यवसाय की शुरुआत से जुड़ा होता है, शुरुआत मतलब स्टार्ट करने वाला ही, जो बिजनेसमैन ही है ना उसी को हम एंटरप्रेन्योर बोलते हैं। हालांकि यहाँ पे बिजनेसमैन वर्ड यूज में नहीं लेंगे, एक्चुअल में इसमें और इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। तो यहाँ पे एंटरप्रेन्योर जो है मतलब खुद का धंधा स्वयं स्टार्ट करने वाला, उसको हम उद्यमी बोलते हैं, एंटरप्रेन्योर उसे कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जब कोई थैंक यू कहता है तो हमें उसे यू आर वेलकम कहना चाहिए। यू आर वेलकम, ठीक है, यू आर वेलकम, राइट, ये हमें कहना चाहिए। तो छोटे छोटे बच्चे भी बता देते हैं। थैंक यू आप कहोगे तो रेस्पॉन्स में क्या कहना चाहिए, यू आर वेलकम, राइट. चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कच्ची माल की खरीद, मजदूरी और वेतन, किराए, बिजली आदि के भुगतान में निवेश किया गया पैसा Money invested in purchasing of raw materials, payment wages, salaries, raw material है ना, उसको बोलते हैं वर्किंग कैपिटल। क्या बोलते हैं? कार्यशील पूंजी, वर्किंग कैपिटल। सैलरीज, किराया, इलेक्ट्रिसिटी, ये सब जो चीज़ें देते हैं ना, उसको बोलते हैं वर्किंग कैपिटल, राइट। और एक होता है जब इंस्टॉलेशन में पैसा लगता है, उसको कैपिटल, उसको जो है इंस्टॉलेशन या फिक्स्ड कैपिटल बोलते हैं उसको, अचल कैपिटल, ये ऑप्शन था ना जैसे ये वाला, ठीक है। जैसे मान लो आपने बिल्डिंग बनाई, ठीक है, और उसमें, अ, बिल्डिंग के लिए जो खर्चा हुआ वो डायरेक्टली जो है फिक्स्ड कैपिटल में आएगा, या फिर उसमें मशीनरी ला के लगा दी एक बार, ठीक है, वो फिक्स्ड कैपिटल में आएगा। इन दोनों को मिलाकर जो है वो कैपिटल इनकम कहलाता है। तो वर्किंग कैपिटल मतलब उसको जब प्रचालित कर रहे हैं, उसको चला रहे हैं, तो आपको कच्ची सामग्री लानी पड़ेगी, ठीक है, सैलरीज वगैरह देना पड़ेगा, किराया देना पड़ सकता है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी देना पड़ेगा, बिल्कुल राइट। तो वर्किंग कैपिटल के अंतर्गत आता है, मतलब जब उसको प्रचालन कर रहे हैं, उसको काम में ले रहे हैं, वर्किंग है ना, ऑपरेट कर रहे हैं, उस समय जो पैसा लगेगा वो वर्किंग कैपिटल में आएगा, ठीक है। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निष्क्रिय आवास में कौन सा है? निष्क्रिय आवास में देखो यार, निष्क्रिय मतलब एक तरीके से पैसिव वॉइस, ठीक है। पैसिव वॉइस के लिए पूछा है तो सिंपली याद रखना, पैसिव वॉइस में जो है बाई आएगा, ठीक है, बाई का यूज हो रहा है वो जनरली क्या है, पैसिव वॉइस है। बाकी के सारे के सारे डायरेक्ट हैं, तो ये क्या है, एक्टिव वॉइस है, एक्टिव वॉइस और ये पैसिव वॉइस, ठीक है। पैसिव वॉइस में आप याद रखिएगा by you, by us, by them, ठीक है, ऐसा यूज होगा वो बाई, ठीक है। नेक्स्ट देखो, expansion of SMS is, SMS का विस्तार शॉर्ट मैसेजेस सर्विस है, तो आप सभी को पता होगा शॉर्ट मैसेज सर्विस इसका राइट आंसर हो जाएगा। पब्लिक स्पीकिंग की थ्री पी प्रणाली क्या है? थ्री पी प्रणाली तो यार आप सभी को पता भी होगी। सबसे पहले प्रिपेयर, फिर प्रैक्टिस, फिर परफॉर्म। प्रिपेयर, प्रैक्टिस और परफॉर्म, प्रिपेयर, प्रैक्टिस और परफॉर्म, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपने ग्राहक को बधाई दी, ग्रीटिंग को पूरा करने के लिए आपको निम्न में से किस कथन का उपयोग करना चाहिए? How may I help you, greeting को पूरा करने के लिए निम्न में से किस कथन का उपयोग करना चाहिए? ग्रीटिंग, अभिवादन तो आपने कर लिया, अब उसके बाद में क्या कहोगे? मैं आपकी मदद कैसे कर सकता हूँ, यही तो कहोगे ना। आप क्यों आए हो ऐसा थोड़ी कहोगे, अच्छा नहीं लगेगा। आप क्या चाहते हो ये भी अच्छा नहीं लगेगा। क्या आप बाद में आ सकते हैं ये भी अच्छा नहीं लगेगा। How may I help you, मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ, ठीक है, यही जो है बेस्ट रहेगा। ग्रीटिंग मतलब अभिवादन, अभिवादन मतलब तुरंत आपने मिला, ठीक है, फिर उससे नमस्ते, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून जो भी करना था वो कर लिया। उसके बाद में डायरेक्टली आपका क्या कहोगे, how may I help you, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इसके बाद में बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
उपयुक्त स्थान पूर्व सर के रिक्त स्थान भरें। My house is on the third floor, on the third floor कौन सा आएगा? ऑन आएगा, ठीक है, थर्ड फ्लोर के ऊपर है तो ऑन प्रीपोजिशन यहाँ पे सही रहेगा, ठीक है। इनमें से कौन से दस्तावेज अंतर्राष्ट्रीय यात्रा के लिए अनिवार्य रूप से आवश्यक नहीं है? यार पर्सनल आइडेंटिटी चाहिए, पासपोर्ट चाहिए, वीज़ा चाहिए विदेश यात्रा के लिए, तीनों चीज़ चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी बिल की आवश्यकता नहीं है। तो यही पूछा था, राइट आंसर हो जाएगा यही, ठीक है। नेक्स्ट है GDP, gross domestic product. GDP का फुल फॉर्म होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, सकल घरेलू उत्पाद, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। सीपीयू का भी फुल फॉर्म आपको पता होगा, central processing unit, central processing unit. Next question है, इनमें से कौन सा सार्वजनिक परिवहन से यात्रा करते समय अच्छे शिष्टाचार नहीं है? तो ये भी देखो यार काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी आपके जो पेपर सेट्स थे उनके अंदर ये पूछा हुआ क्वेश्चन है। Push back our seat without checking with the person on the back seat. अगर आप यात्रा कर रहे हो और आपने बिना आपके जो पिछली सीट पे व्यक्ति बैठा है उससे बिना जांच किए या उससे बिना बात किए अपनी सीट को जो है पीछे धकेल दिए, तो ये अच्छा शिष्टाचार नहीं है। अच्छा समझ रहे हो, गुड मैनर्स के अंतर्गत नहीं आएगा ये, अच्छे मैनर्स नहीं है, ठीक है। लेकिन जनरली स्टूडेंट्स क्या करते हैं, अरे ठीक है, हैं लग रही है तो लगने दो, जानबूझ के धक्का देते हैं। तो ऐसा व्यवहार अच्छा शिष्टाचार में नहीं आता, समझ रहे होंगे आप लोग, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, कौन एक फाइल मैनेजमेंट टूल है जो विंडोज के साथ आता है? विंडो एक्सप्लोरर। कौन सा है? Window explorer. बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। डूज, चर्चा के शिष्टाचार में कौन सा डूज है? डूज कौन सा है, मतलब डूज का मतलब यहाँ पे चर्चा के शिष्टाचार में कौन सा डूज है, मतलब डूज करना चाहिए हमें। डूज एक होता है डोंट्स, एक होता है डूज। डूज मतलब जिनको हम कर सकते हैं। अब भद्र भाषा ये डूज नहीं है, अप्रासंगिक विवरण ये भी डूज नहीं है। लिसन टू अदर, दूसरों की सुने, ये बिल्कुल सही है, ये करना हमें चाहिए। अपना आपा खोए ये भी नहीं करना चाहिए, ठीक है, ये करना चाहिए हमें। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। To grow yourself you must know yourself, खुद को जाने, खुद को बड़ा करने के लिए खुद को जानना आवश्यक है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, कुछ ना कुछ विभिन्न प्रकार की इकाइयों से बनता है, उसको बोलते हैं डाइवर्सिटी। विभिन्न प्रकार की इकाइयाँ, विभिन्न मतलब अलग अलग, डिफरेंट टाइप्स ऑफ यूनिट्स, अलग अलग, उसको बोलते हैं विविधता। क्या बोलते हैं? विविधता। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न वाक्य में किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाना चाहिए? Is there any site engineer here? Is, देखो यार इससे इज एम आर है ना, वॉज वर, इनसे अगर स्टार्ट हो रहा है तो पक्का है कि क्वेश्चन मार्क आएगा, ठीक है, लास्ट में क्या आएगा? क्वेश्चन मार्क। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कार्डिनल नंबर कौन सा होता है? कार्डिनल नंबर वन होता है यार, वन एक जो है वो कार्डिनल नंबर है, ठीक है। नेक्स्ट देखो इसके बाद में है कॉपी कमांड के लिए यार कंट्रोल प्लस सी यूज करते हैं, आपको भी पता होगा कंट्रोल प्लस सी का हम यूज करते हैं कॉपी के लिए, ठीक है। शॉर्टकट कमांड है कॉपी, काफ़ी बार ये आपके I T C B T exam में पूछा हुआ है।
नेक्स्ट देखो, इसके बाद में एक रिज्यूम होना चाहिए, शॉर्ट एंड प्रिसाइज, छोटा और सटीक होना चाहिए एक रिज्यूम। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। इस तरीके से देखो मैंने 25 क्वेश्चन प्रेजेंट समय में आप सभी को पता है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स में जो है 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 50 मैक्सिमम इनके मार्क्स होते हैं, हर क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, ठीक है। 50 में से आपको जो है 17 नंबर मिनिमम पासिंग मार्क्स चाहिए होते हैं। तो मिनिमम पासिंग छोड़ो यार, आप टॉप करने के बारे में सोचो, ठीक है। 50 में से 50, इससे कम कुछ नहीं, ठीक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के ITI से रिलेटेड यूजफुल सभी सब्जेक्ट के ओल्ड पेपर्स रेगुलर प्राप्त करने के लिए आप लोग जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।